Hello everyone, welcome to Recipes By Farida. आज हम बनाने वाले full of vegetable healthy and tasty vegetable pancake. तो वो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। उसके लिए कैबेज लिया है। कैबेज को इस तरह से लंबा लंबा हमें काट लेना है। कैप्सिकम को भी हमें इसी तरह से जूलियन में कट कर लेना है। प्याज लिया है, उसे भी इस तरह से जूलियन में कट कर लेंगे। कैरेट को मैंने यहाँ पे इस तरह से मोटा मोटा ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो उसको भी जूलियन में कट कर सकते हो। सेम वे में मैंने आलू को भी मोटा मोटा ग्रेट कर लिया है। अब एक बाउल में कैबेज ऐड कर लेंगे, कैप्सिकम ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हमें सारे वेजिटेबल को इस तरह से जूलियन में ही कट करना है और आप वेजिटेबल अपने हिसाब से जो चाहे ऐड कर सकते हो। ग्रेट किया हुआ आलू ऐड कर लेंगे, सूजी ऐड कर लेंगे। सूजी यहाँ पे मैंने तीन टीस्पून ऐड की है, बहुत ज़्यादा सूजी हमें ऐड नहीं करनी है। बेसन लिया है, तीन टेबलस्पून बेसन ऐड कर लेंगे और दो टेबलस्पून राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा ऐड कर लेंगे। और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे हमने वेजिटेबल का प्रिकॉशन ही बहुत ज़्यादा रखा है, सो हम आटे का बहुत थोड़ा ही इस्तेमाल करेंगे। बारीक कटी हुई हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ धनिया ऐड कर लेंगे। नमक स्वाद अनुसार ऐड कर लेंगे। धनिया जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे। और इन सारी चीज़ों को हमें इस तरह से हाथों से अच्छे से मसलते हुए मिक्स कर लेना है, क्योंकि इस तरह से हम मिक्स करेंगे तभी जो वेजिटेबल में जो पानी का पोर्शन है वो रिलीज़ होगा और जो हमने बेसन, राइस फ्लावर वगैरह ऐड किया है वो थोड़ा सा इसमें इस तरह से बाइंड हो जाएगा। इस तरह से मिक्स करते जाएंगे तो वेजिटेबल का जो मॉइस्चर होता है वो रिलीज़ होता जाएगा। बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा पानी हमें ऐड करना है और मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी हमें एक साथ मिक्स नहीं कर देना है, क्योंकि वेजिटेबल अपना भी पानी छोड़ता है। जैसे जैसे मिक्स करते जाएंगे वेजिटेबल अपना पानी भी छोड़ता जाएगा और उसी में से बाइंडिंग आता जाएगा। और हमने यहाँ पे वेजिटेबल का मात्रा ही बहुत ज़्यादा रखी है, सो जो बेसन राइस फ्लावर है उसका पोर्शन बहुत ही कम है, सो पानी हमें बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है।
ये देखिए, इस तरह से हमें ये मिक्सचर रेडी कर लेना है और इसको आप बना के बहुत ज़्यादा टाइम तक नहीं रख सकते क्योंकि वो नरम हो जाता है। हाथों में थोड़ा सा पानी या फिर थोड़ा सा तेल भी लगा सकते हो और इस तरह से मीडियम साइज़ के pancake बना लेंगे। आप साइज़ अपने हिसाब से छोटी बड़ी कर कर सकते हो। यहाँ पे मैं इस तरह से छोटे छोटे pancake बना रही हूँ। आप इसको लंच बॉक्स में भी बच्चों को बना के दे सकते हो, ब्रेकफास्ट में भी आप इसको बना सकते हो। एक नॉन स्टिक तवा लिया है, उसमें थोड़ा सा तेल ऐड कर लेंगे और जो हमने pancake बना के रेडी किए थे वो इसमें ऐड कर लेंगे। इसमें एक तो वेजिटेबल बहुत ज़्यादा मात्रा में है और बिल्कुल भी नॉन फ्राइड है, तो हेल्दी तो है ही और बन भी बहुत ही जल्दी जाता है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है ही। ये एक तरफ से अच्छे से कुक हो गए हैं, उसको टर्न कर लेते हैं और इसको आप जितना क्रिस्पी बनाना चाहते हो उस तरह से आप इसको रोस्ट कर सकते हो। ये हमारे pancake एक तरफ से अच्छे से रोस्ट हो गए, उसको टर्न कर लिया है और ये देखिए, ये हमारे pancake अच्छे से कुक हो गए हैं, उसे प्लेट में निकाल लेते हैं। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना। और आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और आप इस हेल्दी रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।